मुझे पूरा विश्वास है आप लोगों ने कहीं ना कहीं Chromebook का नाम तो सुना ही होगा कि आज इस कंपनी ने अपनी एक Chromebook लॉन्च कर दी है इंडिया में, जैसे एचपी ने आज अपनी एक Chromebook लॉन्च की है इंडिया में। तो आप लोगों ने कहीं ना कहीं सुना होगा या फिर अपने दोस्तों के मुँह से सुना होगा कि मेरे पास Chromebook है, या फिर फिल्मों में या फिर और कहीं सुना होगा कि Chromebook, ठीक है। तो नहीं सुना है तो कोई बात नहीं। तो आप आज इस वीडियो में ये जानने वाले हैं कि ये Chromebook क्या होती है, कैसे काम करती है एंड इसे कौन-कौन लोग इस्तेमाल करते हैं, ये आपके लिए है कि नहीं है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही सब बताने वाला हूँ कि Chromebook क्या होती है एंड इसके बारे में सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। तो चलिए जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहली बात, Chromebook एक लैपटॉप का ही रूप है, मतलब लैपटॉप का ही एक रूप है Chromebook. ओके, लैपटॉप में क्या-क्या होता है? ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, विंडो होती है, एप्लीकेशन होते हैं एंड बहुत इसी का एक रूप है Chromebook. इसमें क्या होता है, इसमें केवल एक ही एप्लीकेशन होता है, उसका नाम है गूगल क्रोम। कुछ नहीं होता है इसमें, मतलब Chromebook में कुछ नहीं होता है, केवल एक ही एप्लीकेशन होता है Chromebook. ओके, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं लैपटॉप की, मतलब थोड़ा बहुत आपको बता देता हूँ हिंट के तौर पर। जैसे लैपटॉप में सब कुछ होता है, विंडो, ओएस एंड एप्लीकेशन वगैरह सब कुछ होते हैं। तो Chromebook में ये सब कुछ नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? Chromebook उन सभी लोगों के लिए होती है जो इंटरनेट पर अपना सब कुछ काम करते हैं। मतलब उनका लैपटॉप लेने का मकसद ही यही है कि उनको इंटरनेट चलाना है एंड इंटरनेट के अलावा कुछ भी नहीं चलाना है। तो वो लोग Chromebook लेते हैं क्योंकि उसमें केवल गूगल क्रोम होता है एंड वो लैपटॉप को ओपन करेंगे एंड स्टार्ट करेंगे तो सीधा उसमें गूगल क्रोम ओपन होगा। एंड अगर आप बात करें लैपटॉप की, तो लैपटॉप में क्या होता है, लैपटॉप को आप स्टार्ट करेंगे तो उसमें विंडो लोड होती है एंड आपके सभी एप्लीकेशन लोड होके आते हैं आपके सामने। उसके बाद आप चॉइस करते हैं कि आपको ये वाला एप्लीकेशन खोलना है या फिर ये वाला, या फिर म्यूजिक सुनना है, या फिर गेम खेलना है, या फिर और कोई टास्क करना है लैपटॉप में। लेकिन Chromebook में आपको केवल इंटरनेट सर्व कर सकते हैं, इसके अलावा आप कुछ नहीं कर सकते हैं। तो Chromebook को वही लोग लेते हैं जो केवल इंटरनेट चलाते हैं, जिनका काम ही है इंटरनेट चलाना पूरे दिन, या फिर जिन्हें इंटरनेट पर ही रहना है, मतलब इंटरनेट के अलावा कुछ नहीं करना है लैपटॉप पर, तो वो लोग Chromebook को लेते हैं। एंड अब आप कहेंगे कि हम Chromebook क्यों लें, हम लैपटॉप ही ना लेने, मतलब उसमें हम सभी चीज़ें कर सकते हैं और Chromebook में हम कुछ नहीं कर सकते, केवल इंटरनेट चला सकते हैं। तो देखिए Chromebook में क्या होता है, Chromebook में केवल एक ही एप्लीकेशन होता है गूगल क्रोम, तो वो थोड़ी कम प्राइस में मिलती है, थोड़ी नहीं बहुत कम प्राइस में आपको मिल जाती है। एंड उसमें एक ही एप्लीकेशन होता है, तो उसमें एक बेसिक सा प्रोसीजर लगा होता है जो एक एप्लीकेशन को बड़ी ही अच्छी तरह से रन कर सके।
नॉर्मल नहीं, बड़ी ही अच्छी तरह से रन कर सके उस एक एप्लीकेशन को। तो उसमें एक बेसिक सा प्रोसेसर लगा होता है एंड विंडो वगैरह होती नहीं है, ओएस वगैरह नहीं होता है, तो इन सब का जो प्राइस है वो कट करके बहुत ही अच्छी प्राइस में आपको Chromebook देखने को मिलती है। और वहीं अगर हम बात करें लैपटॉप की तो इसमें विंडो होता है, ओएस होता है, तो यही सब इसकी प्राइस को बढ़ा देता है, तो इसलिए वो थोड़ा महंगा चला जाता है। तो इसको वही लोग लेते हैं जो केवल इंटरनेट चलाना चाहते हैं और जैसे ऑफिस वर्क का काम करते हैं इंटरनेट पर या फिर और कोई भी टास्क, तो इसको केवल वही लोग लेते हैं, कम प्राइस में मिल जाता है एंड वो अपना बस ओपन करते हैं एंड उनका जो गूगल क्रोम है वो ओपन हो जाता है एंड वो बस मस्त इंटरनेट चलाते हैं। आई होप कि आप समझ गए होंगे कि Chromebook क्या होती है। अगर कोई डाउट है, कोई भी एक्स वाई जेड डाउट है तो नीचे कमेंट में पूछिए, कोई सुझाव है तो वो बताइए। एंड अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें, अपने दोस्तों को ज़रूर बताना कि Chromebook क्या होती है, तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, उन्हें भी तो पता चलना चाहिए कि Chromebook क्या होती है, कैसे काम करती है एंड इसे कौन-कौन लोग इस्तेमाल करते हैं। तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। एंड अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए रोज़ ऐसी वीडियो लाता रहता हूँ एंड आपको कुछ नया नया बताता रहता हूँ एंड आपको कुछ नया नया सिखाता रहता हूँ। मैं मिलता हूँ आपसे किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।